Hello everyone, welcome to Library Academy. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं Indian Institute of Science Bangalore यानी IISc Bangalore में Library Trainee के लिए नंबर ऑफ पोस्ट जो है फोर आई हुई है वैकेंसी। और अगर आप Library Trainee करना चाहते हैं वन ईयर का, और इसमें देखिए एक्सटेंडेड है, यानी कि अगर आपका वन ईयर हो जाता है कंप्लीट, तो अगर उनको ज़रूरत पड़ता है कि आपको मतलब आपके वर्क परफॉर्मेंस अच्छा है तो वो एक्सटेंड कर सकते हैं नेक्स्ट ईयर के लिए भी। और क्वालिफिकेशन एमलिस मांगा गया है और आपको वेबसाइट जाना है IISc Bangalore पर। आप अपने से भी वेबसाइट पे जा सकते हैं और नोटिफिकेशन डाउनलोड करके सारी चीज़ें देख सकते हैं। और आ, मैं पीडीएफ आपको दिखाऊंगा कि क्या-क्या इसमें इन्होंने मेंशन किया हुआ है। उससे पहले अगर आपने Library Academy App नहीं डाउनलोड किया है तो डाउनलोड कर लीजिए। और न्यू ईयर के अवसर पे आपको 22% एवरी कोर्स पे ऑफ है, आप ज्वाइन करिएगा तो आपको फ़ायदा हो जाएगा अभी, क्योंकि 22% आपको छूट मिल जाएगा। मैराथन कोर्स ज्वाइन कर लीजिएगा अगर K V S N V S के लिए तैयारी करना चाहते हैं, एन टी ए डी यू के लिए करना चाहते हैं तो आप एन टी ए डी यू वाला कोर्स ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसमें टेन परसेंट पहले से जो ऑफ था वो ऑफ है। तो चलिए इसके नोटिफिकेशन हम लोग देखते हैं। नोटिफिकेशन में देखिएगा इन्होंने लाइब्रेरियन के अलावा एंड Library Trainee के अलावा और भी सारे पोस्ट के लिए निकाला हुआ है वैकेंसी। तो हम लोग का थर्ड पोस्ट जब आप स्क्रॉल कीजिएगा पीडीएफ तो यहाँ पे आपको फोर्थ पोस्ट में आएगा Library Trainee, जो कि सीट है फोर, अनरिजर्व यानी कि थ्री है और ओबीसी के लिए वन है। और इसेंशियल क्वालिफिकेशन जो है मास्टर डिग्री मांगा गया है और डिजायरेबल में मांगा गया है। ये देखिए डिजायरेबल जो होता है वो इसेंशियल नहीं होता है, लेकिन अगर आपके पास है तो अच्छी बात है। तो इन्होंने बोला है बैकग्राउंड इन साइंस, हिस्ट्री और Library Science is preferred, यानी अगर आपका बैकग्राउंड हिस्ट्री है, साइंस है, मतलब कि ग्रेजुएशन वगैरह में, तो वो अच्छा बात है इनके लिए। और उसके बाद इन्होंने कंप्यूटर वर्किंग आपने किया है, स्प्रेडशीट वगैरह, वर्ड प्रोसेस, इसके बारे में आप जानते हैं, स्कैनिंग टूल्स वगैरह के बारे में, तो अच्छी बात है। ये सैलरी के रूप में मतलब स्टाइपन मिलता है, आपको ही पता है, तो 18,500 रुपया स्टाइपन मिलेगा। और नेक्स्ट ईयर अगर एक्सटेंड किया जाएगा तो टू परसेंट आपका 18,500 पर टू परसेंट बढ़ा के आपको इंक्रीमेंट भी मिल जाएगा। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो इन्होंने बोला है कि हम uh, जो आप जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे उनको शॉर्ट लिस्टेड करेंगे उनके परसेंटेज ऑफ मार्क्स के बेसिस पे, और उसके बाद हम लोग उनका इंटरव्यू लेंगे। इंटरव्यू जो होगा ऑनलाइन होगा, यानी आपको जाना नहीं पड़ेगा IISc Bangalore में। तो टोटली ऑनलाइन मोड में इंटरव्यू होगा और आप घर बैठे इंटरव्यू देंगे, सिलेक्शन होगा या नहीं होगा उसे कोई दिक्कत नहीं है। फॉर्म फीस नहीं लग रहा है तो आप सभी अप्लाई कर दीजिएगा। वहीं ड्यूरेशन की बात करें तो वन ईयर इन्होंने ड्यूरेशन के बारे में बोला है और बोला है कि हम एक्सटेंड कर देंगे टू परसेंट एनुअल इंक्रीमेंट के साथ। उसके बाद ये सीनियर एडिटोरियल का है पॉइंट, तो ये हमें नहीं जानना है। देखिए उसके बाद ये आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा how to apply. How to apply में इन्होंने बोला है कि आपको ईमेल करना है इस ईमेल आईडी पर chair dot O O C at the rate of I I S C dot A C dot in और आपको सब्जेक्ट में लिखना है application for the post of, और जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो आप कर रहे हैं Library Trainee के लिए, तो आपको सब्जेक्ट में लिखना है application for the post of library training और आपको बारह दो बारह एक दो हज़ार बाईस तक आपको अप्लाई कर देना है। उसके साथ साथ आपको cover letter making your case of the position, अगर आप, आप कहीं पे काम कर रहे हैं तो वो वो आप मतलब उसका पीडीएफ डालिएगा, या आप वो नहीं काम कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, अपना सीवी यानी कि जो रिज्यूमे हम लोग बोलते हैं तो ये आप एक बना लीजिएगा अच्छा से और उसको आप डाल दीजिएगा। वर्क एक्सपीरियंस वगैरह है तो उसमें आप मेंशन कर दीजिएगा। और उसके बाद आपको ये all application except to the post of library training should attach copy of three to five publish article. अगर आप मतलब कि इसमें मास्टर डिग्री मांगा गया है लेकिन आपको मतलब कि आर्टिकल वगैरह पब्लिश किए हैं तो तो वो भी डाल सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं, ठीक है। मतलब कि ये ये बोला गया है कि Library Trainee के एक्सेप्ट जो पोस्ट के लिए डाला गया है ना उनके लिए आर्टिकल पब्लिश किए हों उनका कॉपी चाहिए। देखिए यहाँ लिखा है all applicant except the post of library training, यानी Library Trainee के लिए पॉइंट नहीं है। बस आपको बस आपको क्या करना है, अपना सीवी और अगर आप कहीं काम कर रहे हैं तो उस चीज़ के बताना है और इनका पीडीएफ इनको भेजना है ईमेल आईडी पे। और आप देख लीजिएगा और सब फोटो वगैरह application post of the junior ये हमारे लिए नहीं है। उसके बाद इन्होंने बोला है शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट उनको इन्फॉर्म किया जाएगा, ईमेल के थ्रू इन्फॉर्म किया जाएगा जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हो गए, और उनका डेट और टाइम बता दिया जाएगा कि आपका कब इंटरव्यू है, और कैंडिडेट इंटरव्यू देंगे और उसके बाद उनका सिलेक्शन होगा। और इंटरव्यू जो होगा इलेक्ट्रॉनिक मोड में जूम पे होगा, जूम कॉल से या माइक्रोसॉफ्ट टीम का भी एक सॉफ्टवेयर आता है उसके थ्रू होगा। और आ, मतलब कि जूम आप जानते ही हैं, उसी तरह माइक्रोसॉफ्ट भी है, तो इसके थ्रू कॉल कर लेंगे वो और आपका इंटरव्यू हो जाएगा। उसके बाद इन्होंने बोला है कि हम मतलब कि क्राइटेरिया नहीं है, हम आपको रिजेक्ट कर सकते हैं, आपको बिना बताए वो सब लिया हुआ है। जनरल में देखिएगा, जनरल इंस्ट्रक्शन में इन्होंने बोला है कि अगर आप O B C, S C, S T ये सब से बिलोंग करते हैं तो आप अपना कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे। उसके बाद आपको और पढ़ लीजिएगा, अगर कुछ अगर आपको कुछ डाउट होता है तो पूरा आप पढ़ लीजिएगा नोटिफिकेशन, जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको बता दे रहा हूँ। उसके बाद एनओसी, अगर मतलब कहीं काम करते हैं तो एनओसी तो ज़्यादातर स्टूडेंट काम नहीं करते, लेकिन काम करते हैं, अगर आप चाहते हैं ट्रेनिंग लेना तो आप एनओसी सर्टिफिकेट भी भेजेंगे। और कुछ ज़्यादा इसमें दिया नहीं है, ठीक है। और एज की बात करें तो आप अप्लाई कर दीजिएगा, एज वगैरह मत कंसिडर कीजिएगा, आप थर्टी फाइव ईयर एज मान के चलिए, अगर उससे नीचे है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये था आपके IISc Bangalore में फुल डिटेल। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमें Telegram पे मैसेज कर सकते हैं, Telegram का लिंक नीचे दिया गया है और मैं ये पीडीएफ आपको Telegram पे प्रोवाइड करा दूंगा और Library Academy App पे भी प्रोवाइड करा दूंगा। और भी वैकेंसी आया हुआ है दिल्ली वगैरह में तो उसके लेकर मैं वीडियो लेके आऊँगा। और कल आपका न्यू ईयर है तो सभी को हैप्पी न्यू ईयर और थैंक यू फॉर वॉचिंग और thank you for supporting. और please like the video and subscribe Library Academy YouTube channel.